हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास टेंथ की मैथ से एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर 9 है। तो इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। Question number 9, in triangle ABC right angled at B, if tan A is equal to 1 upon root 3, find the value of, question number first है sin A cos C plus cos A sin C. Question number second है cos A cos C minus sin A sin C. तो ये क्वेश्चन है हमारे पास, इसको हमें सॉल्व करना है, ठीक है। क्वेश्चन टफ नहीं है, बड़ा ही आसान है। यहाँ पर हम ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगाएंगे पाइथागोरस थ्योरम की, ठीक है। तो चलिए करते हैं इसको solve. Solution, we have a triangle, we have a right triangle ABC, angle B is equal to 90 degree, okay. अच्छा, और क्या दिया है हमें? दिया गया है sine, oh, sorry, tan, tan A is equal to 1 upon root 3। अब यहाँ पर एक बात समझिए, देखिए tan A की वैल्यू क्या होता है, tan A is equal to होता है परपेंडिकुलर अपान बेस, ठीक है। क्या होता है? परपेंडिकुलर अपान बेस। तो ये हो जाएगा हमारे पास परपेंडिकुलर, बट यहाँ पर एक कांस्टेंट मान लेंगे k, जैसे कि 1 अपान रूट थ्री है। अब यहाँ पर भी k मान लेंगे और यहाँ पर भी k मान लेंगे। k बस एक कांस्टेंट है रेशियो वाला। तो ये हो जाएगा हमारे पास परपेंडिकुलर और ये हो जाएगा हमारे पास बेस, ठीक है। अब यहाँ आगे लिख सकते हैं, अ, बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम वी गेट, ठीक है। तो सबसे पहले एक ट्रायंगल भी बना लेते हैं। मान लीजिए कि ये हमारे पास एक ट्रायंगल है A B C, right angle है बी पर, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम देखें पहले तो हमको एंगल ए डिसाइड करना पड़ेगा। अब एंगल ए ये हो गया तो ये बेस हो जाएगा, ये परपेंडिकुलर हो जाएगा और ये हाइपोटेनियस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम बात करें तो वन के हमारा परपेंडिकुलर हो गया, रूट थ्री के हमारा जो है वो क्या हो गया, बेस हो गया। अब हमें हाइपोटेनियस कैलकुलेट करना है, तो यहाँ से क्या बनेगा, A C square is equal to A B square plus B C square. अब यहाँ से अगर हम स्क्वायर हटाएं तो इधर स्क्वायर रूट आ जाएगा, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर वैल्यू पुट कर देते हैं। ए बी का वैल्यू कितना है, तो अगर आप ध्यान से देखो तो ए बी का वैल्यू रूट थ्री के है, रूट थ्री के होल स्क्वायर प्लस बी सी का वैल्यू कितना है, वन के, वन के होल स्क्वायर। थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो अब देखो यहाँ पर रूट थ्री का स्क्वायर करोगे तो थ्री आएगा, के का स्क्वायर के स्क्वायर आएगा, प्लस वन का स्क्वायर वन आएगा और के का स्क्वायर के आएगा, के स्क्वायर आएगा। तो यहाँ पर थ्री और प्लस वन फोर हो जाएगा, ये टोटल फोर के स्क्वायर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, रूट फोर के स्क्वायर। फोर का स्क्वायर रूट लेंगे तो कितना आ जाएगा, टू, और के स्क्वायर का स्क्वायर रूट लेंगे तो आ जाएगा के, यानी यहाँ पर ए सी का वैल्यू कितना आ गया, टू के। तो हाइपोटेनियस में यहाँ पर क्या लिख देंगे, टू के, ठीक है। अब देखो सबसे पहले हमको फाइंड करना है sine A cos C, cos A sine C. तो पहले sine A sine C cos A cos C की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। तो चलो फिर फाइंड कर लेते हैं, यहीं पर कर लेते हैं। Now sine A sine C, अब देखो सबसे पहले आप थोड़ा सा जान लो कि साइन ए का रेशियो क्या होता है। तो sine A is equal to होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, और cos A is equal to क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, ठीक है। साइन थीटा कॉस थीटा का वैल्यू ये होता है। अब यहाँ पर साइन ए का जब बात करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास एंगल ए होगा, और जब एंगल ए होगा तो ये हाइपोटेनियस, ये बेस, ये परपेंडिकुलर। तो परपेंडिकुलर कितना है इसमें, वन के, कितना है, वन के, और हाइपोटेनियस कितना है, टू के। तो के से के कैंसिल हो जाएगा, आ जाएगा one by two. Sine A equal to कितना आ जाएगा, वन बाई टू। इसी प्रकार से हम क्या निकालेंगे यहाँ पर, cos A निकालेंगे और फिर cos C निकालेंगे। तो अभी cos A का बात कर लेते हैं। cos A में हमारे पास आएगा बेस, बेस कितना है, रूट थ्री के, और हाइपोटेनियस कितना है, टू के। तो के से के कैंसिल हो जाएगा, आ जाएगा रूट थ्री बाई टू।
अब जब हम cos c और sin c की बात करेंगे ना, तो थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पर देखेंगे, चाहे तो हम इसी ट्रायंगल में काम कर लें, चाहे तो एक और ट्रायंगल बना लें। मान लो हमने एक और ट्रायंगल ऐसे बना लिया, सेम ऐसा ही, बिल्कुल यही, ए बी सी। अब सी को जब हम एंगल मानेंगे तो बेस ये हो जाएगा, यानी बेस परपेंडिकुलर बदल जाएंगे और परपेंडिकुलर ये हो जाएगा, तो बेस कितना हो जाएगा फिर, है ना, तो बेस यहाँ पर हो जाएगा हमारा वन के और परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा √3 के, और हाइपोटेनियस कितना हो जाएगा टू के। तो जब ये हो जाएगा तो इसके हिसाब से हमारा परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस चलेगा। तो यहाँ पर देखो, जब हम sin c फाइंड करेंगे, अब जब हम sin c फाइंड कर रहे हैं इसका मतलब हम एंगल सी को रेफर कर रहे हैं, तो यहाँ पर अब परपेंडिकुलर हो जाएगा √3 के, √3 के, और हाइपोटेनियस तो वही रहेगा। देखिए परपेंडिकुलर और बेस बदलते हैं, हाइपोटेनियस नहीं बदलता। के से के कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा √3 बाई टू। जब हम cos c की बात करते हैं, इस ट्रायंगल को रेफर करते हैं, तो यहाँ पर बेस अपान हाइपोटेनियस, तो बेस तो हमारे पास वन के है और हाइपोटेनियस हमारे पास टू के है, के से के कैंसिल हो गया, आ गया वन बाई टू। अब हम फर्स्ट इक्वेशन को उठाते हैं। फर्स्ट क्या लिखा है, sine A cos C plus cos A sine C, ठीक है। अब वैल्यू यहाँ पर रख देते हैं, sin a का वैल्यू यहाँ से रखेंगे वन बाई टू, cos c का वैल्यू यहाँ से रखेंगे इंटू वन बाई टू, बीच में इंटू है, फिर प्लस लगा लेते हैं, cos a का वैल्यू रखते हैं √3 बाई टू और sin c का वैल्यू रखते हैं √3 बाई टू। अब देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो वन वन जा वन, टू टू जा फोर, तो यहाँ पर हो जाएगा वन बाई फोर प्लस देखो root three into root three कितना हो जाएगा थ्री, और टू टू जा फोर हो जाएगा। यहाँ पर मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, आपने पावर एंड एक्सपोनेंट पढ़ा होगा कि जैसे √3 है इंटू √3 है तो इसका आंसर कितना आएगा, थ्री आएगा। वो कंडीशन ये होती है कि root n into root n is equal to n होता है, ठीक है, पावर एंड एक्सपोनेंट में आपने पढ़ा होगा। तो देखो यहाँ पर डिनोमिनेटर सेम है, ये एक लाइक फ्रैक्शन है, तो क्या होगा फोर कॉमन ले लेंगे, ये वन प्लस थ्री हो जाएगा, तो आ जाएगा फोर बाई फोर, और कट गया तो इसका आंसर कितना आ गया वन। पहले का आंसर कितना आ गया वन आ गया, यानी कि sine A cos C plus cos A sine C का वैल्यू कितना आ गया वन, ठीक है। अब सेकंड सॉल्व कर लेते हैं। सेकंड कितना है, cos A cos C minus sine A sine C, ठीक है। तो यहां पर cos A का वैल्यू कितना है √3 बाई टू cos C का वैल्यू कितना है one by two minus sine A का वैल्यू कितना है वन बाई टू और साइन सी का वैल्यू कितना है रूट थ्री बाई टू। देखिएगा ध्यान से, root three by two, root three by two यहाँ है, वन बाई टू और वन बाई टू यहाँ है, तो ये दोनों सेम सेम है, कैंसिल होके जीरो हो जाएंगे, पर फिर भी थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर हो जाएगा रूट थ्री वन जा रूट थ्री, टू टू जा फोर, माइनस देखिए रूट थ्री वन जा रूट थ्री और टू टू जा four, root three my root three upon four minus root three upon four cancel होके क्या बन जाएंगे जीरो। देखिए जब सब्ट्रैक्शन होता है तो आंसर जीरो आ जाता है। तो ये इसका आंसर हो गया, ठीक है, दोनों क्वेश्चन का, पहले का आ गया वन और दूसरे का आ गया जीरो। तो बाकी चीज़ें मैं मिटा देता हूँ, आपको ज़रूरत पड़े तो आप पीछे जाके राइट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर है, आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों को भी शेयर कर लें, है ना, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। और अगर आपको मेरे और भी वीडियोस देखने हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आई के आइकन में और एंड स्क्रीन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद। सो, आज का जो हमारा होमवर्क है वो question number ten, in triangle P Q R right angle at Q, P R plus Q R is equal to twenty five centimetre and P Q is equal to five centimetre. Determine the values of sine P, cos P and tan P. तो ये हमारे पास क्वेश्चन है और इसको सॉल्व करना है और आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो सॉल्व करना और बताना क्या आंसर आया आपका।